Hey everyone, welcome to CLAT point and I hope आप लोगों का अभी तक का जो प्रिपरेशन है बहुत अच्छा चल रहा होगा। एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता दो कि मेरी वॉइस आ रही है, कोई टेक्निकल ग्लिच नहीं है, कोई टेक्निकल इशू नहीं है, I am clearly audible. तब हम आज का सेशन जो है शुरू करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है क्योंकि ये जो एक टॉपिक आज हम jurisprudence में देखने वाले हैं, ये पेपर में बहुत बार आता है, चाहे हम CLAT PG की बात करें या इसके अलावा जिस भी एग्जाम में jurisprudence आता है, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस के अंदर एग्जामिनर का one of the favourite topic होता है jurisprudence के अंदर ये जो आज हम देखेंगे, ठीक है। Hohfeild Postulates के नाम सुने होंगे, Jural Postulates के आपने नाम सुने होंगे, उसी की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। एक बार let me सी कि कोई टेक्निकल ग्लिच नहीं है, कोई टेक्निकल इशू नहीं है, and then we will start our session, ठीक है। Just a second, just a second, let me see, just a second, just a second, let me see, ठीक है। I think I am audible. तो आप लोग एक कमेंट तो करके बता ही सकते थे कि हाँ सर आपकी आवाज़ आ रही है। चलिए ठीक है, it's your choice. तो आज का हमारा जो सेशन होने वाला है jurisprudence के अंदर Jural Postulates के ऊपर होने वाला है और बहुत ही इजी तरीके से इसको हम समझने की कोशिश करेंगे क्योंकि आपके एग्जाम में ये आता है, आपके चीज़ों में भी आता है और बहुत ज़्यादा थ्योरी पे नहीं जाएंगे। देखो थ्योरी डिस्क्रिप्टिव पेपर्स में काम में आती है, CLAT PG में डिस्क्रिप्टिव पेपर नहीं, पेपर नहीं है। इन दी एंड आपका आंसर निकलना चाहिए। क्या निकलना चाहिए? आंसर निकलना चाहिए और वही हमारा यहाँ पे फोकस रहने वाला है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे आप देख रहे हो कि हम यहाँ पे देखने क्या वाले हैं, Hohfeld साहब के, जस्ट अ सेकेंड गाइस, हम यहाँ पे क्या देखने वाले हैं, Hohfeld साहब के Jural Postulates, ठीक है। एंड I hope आप लोगों ने ये थोड़ा बहुत पढ़ा भी होगा, नहीं पढ़ा है तो भी कोई इशू नहीं है, आज के सेशन से आप इसको पूरा समझ जाओगे और फिर आपके कभी इस पे आंसर्स गलत नहीं होंगे, ठीक है। देखो एक चीज और मैं आप लोगों को बता देता हूं कि jurisprudence को बिना पढ़े बहुत सारे स्टूडेंट जाने की सोचते हैं, पर वो मत करना क्योंकि jurisprudence is important subject and CLAT PG का ये one of the favourite topics में से है jurisprudence, मतलब सब्जेक्ट में से है और अच्छे खासे पेपर में क्वेश्चंस आते हैं। और jurisprudence में ऐसा कुछ नहीं कि बहुत कॉन्सेप्चुअल या कोई चीज़ें, डेफिनेशंस एंड बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको याद करनी है, लर्निंग प्रोसेस पे है, तो वो आपको ध्यान रखना, ठीक है। चलो अब मैं आप लोगों को Jural Postulates के बारे में मैंने पहले भी थोड़ा बहुत बताया हुआ है, लेकिन एक बार मैं आपके सामने इसको ड्राइव मतलब ड्रॉ करता हूं जिससे आप लोगों को थोड़ा समझने में आसानी हो, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, राइट, ठीक है। नीचे मैंने लिखा है ड्यूटी, क्या लिखा है, ड्यूटी। इसके बाद यहां पे लिखा हुआ है लिबर्टी और प्रिविलेज, ठीक है। और यहां पे लिखा हुआ है नो राइट, इसके बाद हम कुछ एमसीक्यूज भी करेंगे, पहले एक बार इसको समझ लेते हैं, फिर मैं आपसे क्वेश्चंस पूछूँगा, आप आंसर बताने की कोशिश करना। बहुत सिंपल सी चीज है। पहले तो ना आपको ये याद करना होगा, एग्जाम के अंदर जब भी Jural Postulates पे क्वेश्चंस आएँगे, Hohfeld के Jural Postulates पे क्वेश्चन आएँगे, आपको ये एज it is यहाँ पे लिख देना है। अब वो कैसे याद करेंगे उसके बहुत सारे तरीके हैं, कुछ मैं आपको अभी बताता हूँ, कुछ आप अपने मन से बना सकते हो। अगर आपको डायरेक्ट याद हो जाता है तो उससे अच्छी तो कोई चीज ही नहीं है, बट अगर डायरेक्ट याद नहीं होता है तब क्या करेंगे उसके लिए मैं बताऊँगा, ठीक है। देखो कोई भी चीज जो ऐसे लिखी हुई है ये कहलाती है जूरल कोरिलेटिव। क्या कहलाती है? जूरल कोरिलेटिव, ठीक है। बताओ ये क्या कहलाता है, ये क्या कहलाता है बताओ, ये बताइए गाइस, इसे क्या कहते हैं? I am waiting for your answers. Opposite, ठीक है, बिल्कुल सही। इसको हम बोलते हैं जूरल अपोजिट। और अब आ जाते हैं हम तीसरे वाले पे, ठीक है। ये क्या कहलाता है बताओ, ये क्या कहलाता है बताओ, इसे क्या कहते हैं? बिल्कुल जूरल कॉन्ट्राडिक्टरीज। दीपशिखा का बिल्कुल सही जवाब है, सुमित ने भी सही बोला है। इनको हम बोलते हैं जूरल कॉन्ट्राडिक्टरी। शॉर्ट में मैं लिख देता हूं कॉन्ट्रा। कॉन्ट्रा में गेम खेलते थे ना बचपन में, वही वाला मैंने कॉन्ट्रा यहां पे लिख दिया है। अब देखो इसको ध्यान से देखने की कोशिश करना, समझने की कोशिश करना। इसके अंदर ना कुछ भी ऐसा नहीं है कि आप बहुत परेशान हो, ये हो वो हो। सिंपल से आपको ये अगर बनाना आ गया, आपने अगर ये ड्रॉ कर लिया अपने कॉपी पे, Jural Postulates पे जो क्वेश्चंस आएँगे ना आप सारे कर लोगे। थोड़ा बहुत थ्योरी आपको हल्की फुल्की नॉलेज हो, बाकी अगर कुछ भी क्वेश्चन आता है, एक और ऐसा ही डायग्राम बनेगा भी मैं उसको बता दूँगा, पर बेसिक मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आपने ये डायग्राम बनाना सीख लिया, आपको ये चीजें क्लियर हैं, आप Jural Postulates में नंबर नहीं गवाओगे, ठीक है। अभी कैसे सॉल्व होता है, कैसे क्वेश्चंस आते हैं, चलो देखते हैं। मान लो आपसे एग्जाम में आ गया कि भैया ड्यूटी जो है, आपसे एग्जाम में आ गया कि ड्यूटी जो है इसका जूरल अपोजिट क्या है, बताओ कमेंट सेक्शन में, ड्यूटी का जूरल अपोजिट क्या है बताओ।
बोलो, ड्यूटी का जूरल अपोजिट क्या है? अगर मैं सामने आ जाऊं तब बता पाओगे? Yes Deepshikha, Tanya, very good, very good, बहुत सही। अब मैंने आपसे पूछ लिया राइट का जूरल अपोजिट क्या है? राइट का जूरल अपोजिट क्या है? राइट का जूरल अपोजिट क्या है? नो राइट, ठीक है। राजश्री, फरीहा, वेरी गुड, लक्ष्मी, बहुत अच्छा, सही है, ठीक है। तो ये आपका ना बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है जिसको हम गलत कर देते हैं दो तीन कारणों से कि एक तो ना jurisprudence में क्या होता है कि थ्योरीज बहुत हैं, तो आप ना उसको सोच सोच के कंफ्यूज हो जाते हो कि इतनी सारी बकवास लिखी हुई है, इतनी चीजें लिखी हुई हैं। पर जो क्वेश्चन पोस्टुलेट्स पे आते हैं जो कि ज्यादा आते हैं हर एग्जाम के अंदर, वो बहुत ईजी है, उस पर अपने को गलत नहीं करना है। और jurisprudence भी एक ऐसा सब्जेक्ट है ना कि आप उसको थोड़ा सा लर्न करके, याद करके, समझ के अच्छे से कर सकते हो। देखो कोई कॉन्सेप्चुअल चीज नहीं है कि आप गलत कर दोगे। यहां पे अगर ये चीज गलत होगी तो इसका रीजन सिर्फ और सिर्फ आप हैं, क्योंकि आपने इसका लर्न अच्छे से नहीं किया है, ठीक है। चलो बहुत अच्छी बात है। अब दूसरा भी ले लेते हैं एक बार, जस्ट अ सेकेंड, ठीक है। तो अभी हमने राइट प्रिविलेज वाला देखा, अब एक और है जिसको हम बोलते हैं क्या, पावर। क्या लिखा हुआ है? पावर, ठीक है। इधर लिखा हुआ है इम्यूनिटी, ठीक है। इधर लिखा हुआ है डिसेबिलिटी और इधर लिखा हुआ है लाइबिलिटी, ठीक है। तो एक ये हुआ, एक ये हुआ, पावर, लाइबिलिटी, इम्यूनिटी, डिसेबिलिटी, ठीक है। अब मैं आपसे क्वेश्चंस पूछ रहा हूं, जवाब दो। इसमें मुझे बताओ लाइबिलिटी, सॉरी पावर का जूरल अपोजिट क्या है? पावर का जूरल अपोजिट क्या है? पावर का जूरल अपोजिट क्या है? ठीक है, वेरी गुड, डिसेबिलिटी। लाइबिलिटी का जूरल कॉन्ट्राडिक्टरी क्या है? लाइबिलिटी का जूरल कॉन्ट्राडिक्टरी क्या है?
इतना समय नहीं लगना चाहिए भाई। डिसेबिलिटी, यहाँ पे जवाब दिया डिसेबिलिटी से पहले सुशीला, ठीक है, जेनिफर ठीक है, वेरी गुड, राजश्री ठीक है, वेरी गुड, ठीक है। और प्लीज़ आप सभी लोग जो भी इस वीडियो को देखें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको पता है CLAT point पे पहले LLM जो है हमारे मेन चैनल पे चलता था, अब हमने LLM के लिए एक स्पेशली चैनल बनाया है, तो do subscribe it and, uh, share with your friends, ठीक है। चलो फिर बात कर लेते हैं, बिल्कुल सही बोल रहे हो आप लोग। अब मेरा एक और क्वेश्चन है, वो बता दो, इम्यूनिटी का जूरल कोरिलेटिव क्या है? इम्यूनिटी का जूरल कोरिलेटिव क्या है? इम्यूनिटी का जूरल कोरिलेटिव क्या है? तो फिर से सही जवाब आ रहा है सभी का, बिल्कुल बहुत अच्छे यार, आप सभी लोग बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो, अच्छा लगा सुन के, इससे अच्छी कोई बात ही नहीं हो सकती जो आप लोग जवाब दे रहे हैं। तो यार यही तो है, बस यही तो है और कुछ है ही नहीं। सारे एमसीक्यूज आप इससे सॉल्व कर दोगे। अब इसमें आप थोड़ी सी थ्योरी जब पढ़ लोगे तो ए और बी के रिलेशन में पूछ लेते हैं कि ए के लिए ये है तो बी के लिए क्या है, बट अगर आपके डायग्राम ही क्लियर हैं तो आप कर लोगे। अब आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे कि सर ये लिखें कैसे, अगर हम ये भी तो भूल सकते हैं ना कि कहाँ पे क्या है। तो इसको देखो आप अपने तरीके से याद कर सकते हो। एक मैं आपको ट्रिक बताता हूं जो मे बी आपके लिए काम की हो जाए और मे बी आप लोगों को बेकार भी लगे, है ना। तो आप लोग इसको अपने तरीके से बना लीजिएगा। एक ट्रिक मैं, मैंने जो बना रखी थी मैं आपको बता देता हूं। ट्रिक है, शायद दिख भी रहा हो आपको, रामधारी लखनऊ के नवाब हैं, ठीक है। तो इससे देखो आपका ना पहला वाला क्लियर हो जाएगा। पहला वाला जो ये है ना, ये इससे बन जाएगा। कैसे बनेगा चलो देखते हैं। सबसे पहले ना इसमें से ले लो आर, ठीक है, डी में से ले लो डी, एल से ले लो एल और नवाब से ले लो एन, ठीक है। अब इसको लिख के देखते हैं कि सर आपने कह तो दिया बट ये होगा कैसे। चलो इसको लिख के देखते हैं। यहां पे आया आर, क्या आया आर, यहां पे आया आर, यहां पे आया डी, रामधारी लखनऊ एल नवाब, ठीक है। सिंपल है, रामधारी, अ, रामधारी लखनऊ के नवाब हैं। इससे आपका पहला वाला क्लियर हो गया। आर मतलब राइट, डी मतलब ड्यूटी, एल मतलब लिबर्टी और एन मतलब नो राइट। क्लियर है, ठीक है। दूसरा देख लेते हैं। दूसरा मैंने बोला हुआ है कि प्रकाश लखनऊ के इंस्पेक्टर दीवान है। फिर से बोलते हैं, प्रकाश लिख देता हूं, प्रकाश लखनऊ के इंस्पेक्टर व दीवान हैं। ठीक है, चलो सर आप कह तो रहे हो लेकिन इससे कैसे होगा, चलो ये भी समझने की कोशिश कर लेते हैं। ठीक है, तो इसमें देखिए सबसे पहले आया हुआ है प्रकाश पी, फिर आया है एल, फिर आया हुआ है आई और फिर आया हुआ है डी। ठीक है, देख लो यार, पी से आ गया क्या पावर, एल से आ गया क्या लाइबिलिटी, आई से आ गया क्या इम्यूनिटी, डी से क्या आ गया डिसेबिलिटी। सिंपल तो था, आप इसको अपने तरीके से याद कर लो, आपको डायरेक्ट याद करना है डायरेक्ट याद कर लो। इन दी एंड गाइस आपको ये याद होना चाहिए, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको ये याद होना चाहिए, जिसके थ्रू आप इसको लिख के एग्जाम में टिक मार्क लगा सको, जिसमें ये आपको ना भी पता हो, आप लोगों को देखो थ्योरी नहीं भी पता है ना, जूरल पोस्टुलेट पे अगर आपने बस ये डायग्राम दिमाग में रख लिया आप आंसर कर लोगे। मैं कह रहा हूं कुछ नहीं पता हो, ये डायग्राम दिमाग में होगा ना आंसर कर लोगे, पर ये डायग्राम दिमाग में होना चाहिए। तो अब इसमें आपको कैसे कर सकते हो, आप अपने तरीके से कर लो, वरना ये ट्रिक बताई है मैंने, रामधारी लखनऊ के नवाब हैं, इससे पहला वाला बन जाएगा, प्रकाश लखनऊ के इंस्पेक्टर व दीवान है, उससे ये दूसरा वाला बन जाएगा। सिंपल तो है, इतना कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। चलो अब मेरे क्वेश्चंस के जवाब देना शुरू करो। ये देखो ए और बी के रिलेशन में अगर आपने ये तीन चीज याद कर ली तो भी हो जाएगा। देखो अगर ए बी पे पूछें तो if A has right then there must be a duty in B, जो जूरल कोरिलेटिव्स हो गया। यहाँ पे देखो तीन डायग्राम्स बता रखे हैं, आप समझते ही हो, अभी हमने पीछे देख ही लिया है। ठीक है, आप इसको पढ़ लेना, कुछ बड़ी चीज है नहीं, अगर आपको डायग्राम पता है फिर कर लोगे। अब मेरा कुछ क्वेश्चन है, इसके जवाब दो। ठीक है, ड्यूटी का जूरल कोरिलेटिव बताओ, और network issue is from my side और आप लोग के साइड से आ रहा है तान्या। ड्यूटी का जूरल कोरिलेटिव बताओ। तो दीपशिखा बोल रही है राइट, और कोई कुछ बोलना चाहे? ठीक है, तो सभी ने यहां पे बोला है राइट। चलो एक बार देख लेते हैं डायग्राम के थ्रू। ड्यूटी है, इसका जूरल कोरिलेटिव राइट है, तो बिल्कुल सही बात है भाई, इससे सही जवाब तो कुछ हो ही नहीं सकता था। नो राइट का जूरल अपोजिट बताओ, नो राइट का जूरल अपोजिट बताओ। गाइज आपको स्क्रीन क्लियरली विजिबल है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है?
ठीक है, तो नो राइट का जूरल अपोजिट बता रहे हैं सभी लोग, राइट। चलो ये भी चेक कर लेते हैं, हमारा डायग्राम फिर आ जाएगा, जिंदाबाद है। मैंने आपसे पूछा है नो राइट का जूरल अपोजिट, बिल्कुल सही है, राइट ही है, बिल्कुल सही। इसके बाद प्रिविलेज का जूरल कॉन्ट्राडिक्टरी बताओ, प्रिविलेज का जूरल कॉन्ट्राडिक्टरी बताओ, प्रिविलेज का जूरल कॉन्ट्राडिक्टरी बताओ। ठीक है, किसी ने बोला है राइट, चलो अब एक साथ चेक करेंगे। डिसेबिलिटी का जूरल कोरिलेटिव बताओ, डिसेबिलिटी का जूरल कोरिलेटिव बताओ, डिसेबिलिटी का जूरल कोरिलेटिव बताओ। सबके बहुत अलग जवाब आ रहे हैं। चलो मैं लिख देता हूं, किसी ने बोला है पावर, किसी ने बोला है इम्यूनिटी और किसी ने बोला है लाइबिलिटी। ठीक है, चलो अभी देखते हैं। इम्यूनिटी का जूरल अपोजिट बताओ, इम्यूनिटी का जूरल अपोजिट बताओ, इम्यूनिटी का जूरल अपोजिट बताइए। ये जो इम्यूनिटी है इसका जूरल अपोजिट क्या हो सकता है? ठीक है, तो एक जवाब आया लाइबिलिटी। चलो अब चेक कर लेते हैं। डिसेबिलिटी का पहले मैंने आपसे पूछा है जूरल कोरिलेटिव, तो डिसेबिलिटी ये है, ठीक है, इसका जूरल कोरिलेटिव है इम्यूनिटी। तो यहां पे जिन्होंने इम्यूनिटी जवाब दिया ना वो बहुत सही जवाब दिया है। ठीक है, अब इम्यूनिटी का अपोजिट पूछा गया है, जूरल अपोजिट पूछा गया है, ठीक है, तो इम्यूनिटी आपकी यहां है, इसका जूरल अपोजिट है लाइबिलिटी। क्या है? लाइबिलिटी। तो इसका जवाब भी बिल्कुल सही है। इसमें एक दो चीज और है जो आप लोग ध्यान रखना, जो लिबर्टी है ना, इसको यहाँ पे प्रिविलेज भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लिबर्टी और प्रिविलेज, या नो ड्यूटी भी बोलते हैं। ये आप लोग नोट्स बना रहे हो तो उसमें लिख लो। लिबर्टी जो हमने यहाँ पे टर्म यूज करी है उसको प्रिविलेज भी लिख देते हैं, नो ड्यूटी भी लिख देते हैं, तो ध्यान रखना। नो राइट को नो क्लेम भी लिखते हैं। जो पहला वाला है ना, उसमें नो राइट को जो ये पहला वाला है ना, इसमें नो राइट को आपके नो क्लेम भी बोलते हैं। तो अगर ऑप्शन में उधर उधर कुछ टर्म आ जाए कंफ्यूज नहीं होना, राइट को क्लेम भी बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद लिबर्टी, यहाँ पे जो हमने देखा है पावर पावर ही है, इम्यूनिटी इम्यूनिटी ही है। डिसेबिलिटी को अब्सेंस ऑफ पावर भी बोलते हैं, ये भी ध्यान रखना। बहुत जगहों पे अब्सेंस ऑफ पावर का आपको ऑप्शन मिल जाता है, आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो डिसेबिलिटी को अब्सेंस ऑफ पावर भी बोलते हैं। और जो यहाँ पे लाइबिलिटी है उसको सब्जेक्शन के नाम से भी आंसर मिलता है। बट अगर आप इसके थ्रू पहला वर्ड लिख लोगे तो बाकी तो आप बना लोगे, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज थी एंड आई होप ये आपको क्लियर हो। किसी को अभी इस पे कोई डाउट है जितना हमने पढ़ा है? ठीक है, तो, uh, दिस इज इट यार। यही इस, uh, थोड़ा सा आपको बताना था, क्योंकि इस पे बहुत क्वेश्चंस आते हैं और वो अपने को गलत नहीं करना है, बहुत सिंपल चीज़ें रखनी है और सिंपल चीज़ों से ही आंसर आते हैं, नंबर आते हैं, ठीक है। तो वो वाली चीज़ें हैं। और सभी लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, इसको नोट्स पे अपने डाल लें। आप इसको ऐसे याद करना चाहें रामधारी लखनऊ से तो कर लेना, आप अपने आप याद करना चाहें आप अपने आप को ट्रिक बना लीजिए। एक चीज़ मैं फिर से बोल रहा हूँ, जो राइट है उसको क्लेम भी कहा जाता है, लिबर्टी को प्रिविलेज और नो ड्यूटी भी लिखते हैं, नो राइट को नो क्लेम भी लिखते हैं, पावर को से पावर बोलते हैं, लाइबिलिटी को सब्जेक्शन के नाम से भी देखा जाता है ऑप्शंस में, डिसेबिलिटी को हम एब्सेंस ऑफ पावर के नाम से भी ऑप्शंस में देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग गलत मत होइएगा। एंड ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ाई करते रहिए। कोई भी दिक्कत हो रीच टू मी। आप में से बहुत सारे लोगों के कॉल भी आए थे मुझे, तो मैं इवनिंग में फ्री होता हूँ तब मैं आपको कॉल करता हूँ, ठीक है। Thank you so much, take care, bye. And आपकी छः बजे सी आर पी सी की क्लास है, आज ही है, तो प्लीज़ उसको ज़रूर देखिएगा। अ, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हैं मैम कवर करेंगे, डेढ़ से दो घंटे का सेशन होगा, तो वहाँ पे ज़रूर आइएगा, ठीक है। बाय।